आज हम जानेंगे ये जो कहा जाता है जैसा कर्म करेगा वैसा फल देगा भगवान या वैसा कर्म का फल मिलेगा। तो जैन धर्म के अनुसार कर्म भी हम खुद करते हैं और कर्मों के फल का भोग भी हम खुद ही भोगते हैं। भगवान महावीर के प्रमुख शिष्य गौतम भगवान से सत्तर प्रश्न पूछते हैं कि किस कर्म का कैसा फल मिलता है या जो फल मिल गया है वो किन पापों से मिला है। तो जानते हैं भगवान महावीर के उत्तर और गौतम स्वामी के प्रश्न। तो जानते हैं गौतम स्वामी के प्रश्न और भगवान महावीर के जवाब। गौतम भगवान महावीर से सत्तर प्रश्न पूछते हैं जिनका जवाब भगवान महावीर देते हैं। तो जानते हैं प्रश्न और उनके उत्तर। पहला प्रश्न गौतम पूछते हैं कि भगवान मनुष्य पंगु किस पापोदय से बनता है? तो भगवान जवाब देते हैं, प्राणियों को पैरों से मसल कर मारने से व्यक्ति पंगु के रूप में पैदा होता है। कोई कोई बहुत मीठा बोलता है परंतु फिर भी वो बहुत ही कड़वा लगता है, तो ऐसा किस पाप के कारण होता है? तो पूर्व भव में पंचेंद्रिय जीवों का भक्षण करने से या खाने से। युवा अवस्था में स्त्री का वियोग किस कारण से होता है? तो पूर्व भव में बलात्कार से काम भोग का सेवन करने के कारण युवा अवस्था में ही स्त्री का वियोग हो जाता है। शरीर में एक साथ सोलह रोग किस पाप कर्म से होते हैं? तो गौतम को जवाब देते हुए भगवान बताते हैं, गांव या नगर को जलाने के कारण एक साथ सोलह रोग शरीर में पैदा होते हैं। नर और नारी पर झूठा कलंक किस कारण से लगता है या किस पाप से लगता है? तो किसी पर झूठा कलंक लगाने से। मन चाहा भोग उपभोग के साधन किस पुण्योदय से मिलते हैं? तो प्राणी मात्र पर दया भाव रखने से, परोपकार करने से मन चाहा भोग उपभोग मिलता है। सुंदरता, रूप, लावण्य और बुद्धिमत्ता किस पुण्य से मिलता है? तो अपनी इच्छा से ब्रह्मचर्य का पालन करने से, तपस्या करने से और संयम का पालन करने से। मनुष्य किस शुभ कर्म से बलवान बनता है? वृद्ध, तपस्वी, रोगी की सेवा करने से मानव बलवान बनता है। मनुष्य नौकर या दास दासी के रूप में क्यों दुख पाता है? तो मैं करोड़पति हूँ, छत्रपति हूँ, राजा हूँ आदि का घमंड करने से। मनुष्य काना किस कर्म के उदय से होता है? तो वनस्पति के छेदन भेदन करने से, फल फूल आदि को भेद कर हार आदि बनाने से।
कोढ़ किस पाप कर्म के उदय से होता है, यानी कोढ़ का रोग कैसे होता है? तो मोर, सांप, बिच्छू आदि को मारने से और जंगल में आग लगाने से व्यक्ति कोढ़ी बनता है। लाड प्यार से पाला पोसा लड़का जवानी में ही क्यों मर जाता है? तो दूसरों की अमानत या धरोहर हड़पने से पाला पोसा जवान पुत्र मर जाता है। किस पाप से बचपन में ही माता पिता बिछड़ जाते हैं? तो मनुष्य पशु के छोटे छोटे बच्चों के माता पिता को मारने से। परिश्रम करने पर भी ज्ञान प्राप्त न होने का क्या कारण है? तो ज्ञान का घमंड करने के कारण। प्रभु महावीर से गौतम स्वामी पूछते हैं कि भगवान, हीन कुल में किस पाप से व्यक्ति पैदा होता है? तो उच्च कुल का घमंड करने से। निम्न जाति में मनुष्य किस कारण से पैदा होता है? तो उच्च जाति का अहंकार करने से। कोई मनुष्य सबको प्यारा लगता है तो वो किस कारण से या किस पुण्य से? तो सच्चे मन से जो भी धर्म की आराधना करता है वो सबको प्या, प्यारा लगता है। कोई कोई मनुष्य सर्वमान्य होता है, यानी सबका प्रिय होता है और उसकी सब बात मानते हैं, वो किस कारण से? तो परहित का कार्य करने से। किसी के वचन मधुर और बड़े ही आनंदकारी किस कारण से लगते हैं? तो आजीवन सत्य का भाषण करने वाले सबको प्यारे लगते हैं। किसी को भय होता ही नहीं या डर लगता ही नहीं, वो किस पुण्योदय से? तो भयभीत जीवों को निर्भय या अभय दान देने से। व्यक्ति नपुंसक किस पाप से होता है? तो बैल, गाय आदि के अंडकोष छेदने या मर्द को नामर्द बनाने से। शरीर में कीड़े किस पाप से पड़ जाते हैं? तो मछली, केकड़े आदि मूक पशुओं को त्रास देकर मारने और खाने से। किस पाप कर्म से स्त्री वैश्या बनती है? तो उत्तम कुल की विधवा के दिल में विषय सेवन की तीव्र इच्छा होने पर भी माता पिता सास ससुर की लज्जा से सील पालने के कारण। पथरी किस पाप से होती है? तो पुत्र, पुत्री, बहन, मौसी आदि कहकर गुप्त रीति से या छुपकर व्यभिचार करने से। किसी किसी के संतान नहीं होती तो वो किस पाप से? तो रास्ते पर हरे भरे वृक्ष काटने और कटवाने के कारण। युवा अवस्था में ही स्त्री को पति का वियोग किस कारण से होता है? तो पुरुष को वशीकरण आदि यानी वशीकरण की दवाइयाँ या मंत्र आदि का प्रयोग करने के कारण। अनायास ही लक्ष्मी किस पुण्योदय से मिलती है? तो गुप्त दान देने से अटूट लक्ष्मी मिलती है।
इंद्र नरेंद्र देवों से मनुष्य क्यों पूजनीय बनता है? तो मन वचन काया से अखंड ब्रह्मचर्य का पालन करने से। मनुष्य जन्म किन कर्मों से मिलता है? तो विनीत सरल भाव रखने से और विषमवाद से रहित होने से। स्वर्ग और मोक्ष कैसे प्राप्त होता है? सम्यक प्रकार का तप और संयम की आराधना करने से। आदमी लक्ष्मीवान या अमीर किस पुण्य से होता है? तो मुनि, श्रावक आदि और दीन अनाथों को आहार पानी देने से। स्त्री बाल विधवा किस पापोदय से बनती है? तो सती कहलाती हुई भी पर पुरुष के साथ रमन करने से या संबंध बनाने से। स्त्री पुरुष पुत्र आदि किस पाप से कुपात्र होते हैं? तो निष्कारण ही प्रेमियों में वैर करवा देने से। मनुष्य बहरा किस पाप से होता है? तो लुक छिप कर दूसरों की निंदा सुनकर खुश होने से। मनुष्य गूंगा किस पाप से बनता है? छिद्रान्वेषी बनकर देव, गुरु और धर्म की निंदा करने से। आदमी निर्धन कंगाल किस पाप से बनता है? तो जो पर धन चुराता है या दान देने वाले को रोकता है उस कारण से। भोग उपभोग की वस्तु होने पर भी किस पाप से नहीं भोगी जाती? तो दान देकर पश्चाताप करने से। स्त्री बंध्या या बांझ किस कारण से होती है? तो दवाइयों से गर्भ गिराने से और मादा जानवरों को यानी सगर्भा जानवरों को मारने से। किसी किसी के पुत्र पुत्रियाँ जन्मते ही मर जाते हैं, वो किस पाप से होता है? तो मूल, कंद आदि और मुर्गी आदि के अंडे हंस हंस कर खाने से। स्त्रियों के अधूरे गर्भ किस पाप से गिर जाते हैं? तो कच्चे फल नोचने से और पेड़ों पर पत्थर बरसाने से। किस पाप से मनुष्य अंधा होता है? तो शहद के छत्ते के नीचे आग लगाकर मक्खियों को जलाने से। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी। आज का प्रश्न है, जीवन में मन चाहा क्यों नहीं मिलता है या किन पाप कर्मों के कारण नहीं मिलता है या किन कर्मों के कारण नहीं मिलता है? कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब।